दोस्तों, अगर आप गाड़ी चलाना सीख रहे हैं तो केवल गाड़ी चलाना सीखना ही ज़रूरी नहीं है, बल्कि उसको प्रॉपरली किस तरीके से रोकें वो जानना भी आपके लिए बहुत ज़रूरी है। तो आज के इस वीडियो में मैं बात कर रहा हूँ कि किस तरीके से आप गाड़ी को रोक सकते हैं। बहुत सारे लोगों के मेरे पास मैसेज आए जिनमें उन लोगों ने मुझसे पूछा कि गाड़ी रोकने का क्या बेस्ट तरीका है और गाड़ी रोकते वक्त गियर, क्लच और ब्रेक को किस तरीके से यूज़ करें, तो आज का वीडियो उसी के लिए है। मेरा नाम है अमित और आपका मेरे चैनल में स्वागत है। और हाँ, अगर आपने मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ को सब्सक्राइब कर लें, आगे ऐसे ही वीडियो आते रहेंगे। दोस्तों, गाड़ी चलाना सीखने के बाद गाड़ी को किस तरीके से प्रॉपरली रोकना है वो जानकारी भी होनी चाहिए। तो हम यहाँ पे बात कर रहे हैं कि गाड़ी रोकते वक्त आप क्लच और ब्रेक को किस तरीके से यूज़ करेंगे। यहाँ पर मैं बात कर रहा हूँ दो अलग-अलग केसेस की। देखिए, गाड़ी रोकते वक्त अलग-अलग लोग अलग-अलग प्रैक्टिस यूज़ करते हैं। कुछ लोग गाड़ी रोकने से पहले गाड़ी को न्यूट्रल में डाल लेते हैं और कुछ लोग गाड़ी को सेकंड गियर या थर्ड गियर में रोकना पसंद करते हैं, या फिर वो जिस गियर में है उसी में रोकना पसंद करते हैं। लेकिन मैं आपको यहाँ पे बोलना चाहूँगा कि गाड़ी रोकने से पहले आप गाड़ी को न्यूट्रल में ना डालें और रोकने के बाद में गाड़ी को न्यूट्रल में डालें, वही बेस्ट प्रैक्टिस है। इसके बारे में हम एक अलग वीडियो में डिस्कस करेंगे कि हमको गाड़ी रोकने के लिए गाड़ी को पहले न्यूट्रल में डालना चाहिए या फिर हम गियर में ही गाड़ी को रोकें। अभी इस वीडियो में मैं केवल बात करूंगा कि गाड़ी को किस तरीके से आप रोकेंगे। अगर आप सड़क पर सीधे चल रहे हैं और आपको लेफ्ट साइड में गाड़ी को रोकना है तो सबसे पहले आप लेफ्ट का इंडिकेटर दें और उसके बाद में आप लेफ्ट मिरर को यूज़ करिए और देखिए पीछे कोई गाड़ी तो नहीं आ रही है। जब आप इंश्योर कर लें कि पीछे किसी भी तरीके की कोई गाड़ी नहीं है तो उसके बाद में गाड़ी को धीरे-धीरे लेफ्ट साइड में लेके जाएं। गाड़ी को लेफ्ट में ले जाते वक्त आपको ये ध्यान रखना है कि गाड़ी की स्पीड आपको धीरे-धीरे स्लो करती जानी है। मान लीजिए आपकी, आपकी गाड़ी की स्पीड 35 है और आपकी गाड़ी थर्ड गियर में है, तो आप गाड़ी की स्पीड धीरे करने के लिए धीरे-धीरे ब्रेक प्रेस करते जाइए और जैसे ही गाड़ी की स्पीड उस गियर की मिनिमम स्पीड से कम आ जाती है आपको सेकंड गियर चेंज कर लेना है और सेकंड गियर चेंज करने के बाद में गाड़ी को रोकने पूरा क्लच अंदर प्रेस कर लें और उसके बाद में पूरी तरह से ब्रेक प्रेस कर दें तो आपकी गाड़ी वहाँ पर रुक जाएगी। अभी आपकी गाड़ी सेकंड गियर में रुकी है तो आप यहाँ पर गाड़ी को रोकने के बाद में न्यूट्रल में डाल लें और अब ब्रेक से पैर हटा सकते हैं और हैंड ब्रेक लगा लें। तो यहाँ पर दो स्टेप्स यूज़ करनी है आपको। सबसे पहले स्टेप में आप धीरे धीरे स्पीड स्लो करेंगे और, और स्पीड को स्लो करने के लिए धीरे धीरे ब्रेक प्रेस करेंगे और सेकंड स्टेप में जब आप गाड़ी रोकने वाले हों तो क्लच को पूरी तरीके से अंदर प्रेस कर लें और पूरा ब्रेक प्रेस कर दें और गाड़ी को रोक लें। तो ये बेस्ट तरीका है कि आप गाड़ी किस तरीके से रोकेंगे। कुछ लोग न्यूट्रल में भी गाड़ी को रोकना पसंद करते हैं, लेकिन मैं यहाँ पर अभी ये बात नहीं करूँगा कि न्यूट्रल में क्यों रोकना नहीं चाहिए या क्यों रोकना चाहिए। अभी मैं आपको यही बताना चाहूँगा, पहले आप गियर में गाड़ी को रोकें और कोशिश करें कि सेकंड गियर में गाड़ी रोकें और उसके बाद में उसको न्यूट्रल में डालें। ये तो था जब गाड़ी को रोड पे चला रहे हैं और आपको साइड में गाड़ी रोकनी है।
दूसरी बात आती है, बहुत ज़्यादा traffic है और उस टाइम पे आपको बार बार में गाड़ी रोकनी पड़ रही है और फिर चलानी पड़ रही है, तो आप क्या करेंगे? अगर इस तरीके का कोई केस है जिसमें आपको गाड़ी रोड पे चलाते चलाते रोकनी है और फिर चलानी है, तो उस केस के अंदर आप गाड़ी को स्लो करते हुए ब्रेक लगाएँ और आपकी गाड़ी की स्पीड अगर बहुत ज़्यादा स्लो जाती है और फाइव सिक्स तक आ जाती है तो आप फर्स्ट गियर में गाड़ी को डाल लें और फर्स्ट गियर में डालने के बाद में पूरी तरह से क्लच प्रेस करें और ब्रेक प्रेस करें और गाड़ी को रोकें और फिर वापस से चलाने धीरे धीरे क्लच को छोड़ें और और एक्सीलेटर को प्रेस करें, जिससे गाड़ी आपकी आगे बढ़ने लग जाएगी। तो ये था गाड़ी को किस तरीके से दो डिफरेंट सिचुएशंस में stop कर सकते हैं। पहली सिचुएशन थी जिसमें आपको गाड़ी को एक साइड में खड़ी करना है, पार्क करना है, और दूसरा था जिसमें कि आपको गाड़ी को चलाते चलाते traffic में बीच बीच में रुकना पड़ रहा है और चलाना पड़ रहा है। नेक्स्ट वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कि किस तरीके से आप इमरजेंसी के अंदर गाड़ी को रोक सकते हैं। आज की वीडियो में बस इतना ही। अगर आपको ये वीडियो पसंद आता है तो प्लीज़ को लाइक करें, शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलिए। Thank you दोस्तों, बाय बाय।